हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एवरीथिंग इज ट्रेन चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं टाटानगर से चलकर अजमेर को जाने वाली ट्रेनों के बारे में। जितनी भी ट्रेनें अजमेर से और टाटानगर से और अजमेर को जाती हैं, सभी ट्रेनों का नाम, नंबर, उनका समय, सभी चीज़ें इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि अभी फ़िलहाल में रेलवे द्वारा टाटानगर से और अजमेर के बीच में केवल एक ही ट्रेन चलाई जा रही है, जिसका नंबर है अठारह डबल जीरो नौ, अठारह हज़ार नौ इसका नंबर है। इसका नाम है संतरा, संतरागाछी अजमेर साप्ताहिक एक्सप्रेस, जो कि संतरागाछी यानी कि हावड़ा के पास के रेलवे स्टेशन से चलती है और अजमेर पे जाके समाप्त ये ट्रेन होती है। इस ट्रेन की हम पूरी चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं, तो आप लास्ट तक बने रहिए। तो टाटानगर जंक्शन से अजमेर के बीच में केवल एक ही ट्रेन है, जो कि मेल और एक्सप्रेस टाइप की ही ट्रेन है। टाटानगर जंक्शन जिसका रेलवे का कोड है टी ए टी ए और अजमेर जंक्शन जिसका रेलवे का कोड है ए डबल आई। इसको आप शॉर्ट फॉर्म भी बोल सकते हैं और यहाँ पर रेलवे का कोड भी बोल सकते हैं। इस ट्रेन का नाम है संतरागाछी अजमेर साप्ताहिक एक्सप्रेस, अठारह डबल जीरो नौ इसका नंबर है, जो कि वीकली एक्सप्रेस है, सप्ताह में केवल एक दिन चलती है। ये ट्रेन टाटानगर से टाटानगर से और अजमेर के बीच में 36 घंटे 13 मिनट का समय लेती है, जिसके बीच में यह 17 स्टेशनों पर रुकती है। 36 घंटे 13 मिनट का समय लेती है और 17 स्टेशनों पर रुकते हुए सत्रह सौ अंठावन किलोमीटर की यात्रा कंप्लीट करती है। टाटानगर जंक्शन से यह ट्रेन आपको प्लेटफॉर्म नंबर तीन से शाम को चार बज के बाईस मिनट पर शुक्रवार को सप्ताह में केवल एक दिन मिलेगी और अजमेर जंक्शन सुबह चार बज के पैंतीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर रविवार को पहुंचाएगी। यहाँ पर जो भी प्लेटफार्म दिए गए हैं वो लगभग निश्चित होते हैं, फिर भी जब आप एक बार रेलवे स्टेशन जाएं तो कंफर्म कर लें कि आपकी ट्रेन इसी नंबर प्लेटफार्म पर आ रही है कि नहीं। ये मेल और एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। इसमें अगर हम कोच की बात करें तो इसमें आपको third AC, sleeper class, general class, second AC के डिब्बे देखने को मिल जाएंगे। अब अगर इसमें देखा जाए तो पेंट्री कार का डिब्बा इसमें नहीं लगा है, पेंट्री कार इसमें आपको नहीं मिलेगा। ऑन बोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग आपको मिल जाएगी। ई कैटरिंग जैसे ट्रेन चलती है उसके बाद ट्रेन चलती है संतरागाछी यानी कि हावड़ा के आसपास के रेलवे स्टेशन से। उसके बाद ई कैटरिंग आपको खड़गपुर, टाटा, बरकाकाना, डाल्टनगंज, कटनी मुड़वारा, दमोह, सागर, गुना और कोटा में आपको ई कैटरिंग की सुविधा मिल जाएगी। ये ई कैटरिंग की यहाँ पर लिस्ट देखने को मिल रही है। अब एक ही ट्रेन चल रही है तो इस ट्रेन की हम पूरी जानकारी देख लेते हैं कि ये ट्रेन कौन-कौन से समय पे कौन-कौन से स्टेशन पर पहुंचती है और कितना देर रुकती है और सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर कर लेते हैं। अगर इस ट्रेन को देखा जाए तो ये रिवर्सेबल कब होती है, मतलब इसका इंजन जो है वो दूसरी साइड कब लगता है, तो एक चंदेरिया में लगता है, एक कोटा में और एक चौपन में यहाँ पर आप देखेंगे। यह ट्रेन संतरागाछी से चलकर और अजमेर को जाती है, जिसके बीच में सत्रह स्टेशनों पर रुकती है। 228 स्टेशन बीच में आते हैं, लेकिन सत्रह स्टेशनों पर केवल ये ट्रेन रुकती है।
अब सबसे पहले ये ट्रेन चलती है संतरागाछी जंक्शन से। यहाँ पर आप देखेंगे कि रेलवे के स्टेशनों के नाम लिखे हुए हैं। उसके पहले इनके शॉर्ट फॉर्म लिखे हुए हैं, यानी छोटे अक्षर में जो लिखा है वो यहाँ पर रेलवे के शॉर्ट फॉर्म ये भी बोल सकते हैं और कोड भी बोल सकते हैं। जैसे Tatanagar का टी ए टी ए लिखा हुआ है। यहाँ पर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ये स्टेशन होल्ट हो गए, पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर स्टेशन। और यहाँ पर आप देखेंगे किलोमीटर लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि ये समय लिखा हुआ है कब ये ट्रेन चलती है और कब यहाँ से निकलती है। प्लेटफॉर्म यहाँ पर लिखे हुए हैं और डे यहाँ पर भी लिखा गया है। तो सबसे पहले ट्रेन चलती है संतरागाछी से, प्लेटफॉर्म नंबर एक से दोपहर में एक बजे, और प्लेटफॉर्म नंबर एक ही रहता है यहाँ पर, डे वन रहता है। उसके बाद खड़गपुर जंक्शन पहुँचती है चौदह बज के पच्चीस मिनट पर, चौदह तीस पर यहाँ से चलती है प्लेटफॉर्म नंबर चार पर। उसके बाद Tatanagar जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर चार बज के सत्रह मिनट पर और चार बज के बाईस मिनट पर यहाँ से चलती है। Tatanagar के बाद मूरी जंक्शन पहुँचती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शाम को छः बज के अट्ठाईस मिनट पर, दो मिनट यहाँ भी रुकती है। उसके बाद बरकाकाना जंक्शन, यहाँ पर यह ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर रात को आठ बज के बीस मिनट पर पहुँचती है, दस मिनट यहाँ रुकती है। उसके बाद तोरी जंक्शन, यहाँ पर प्लेटफॉर्म नंबर दो पर शाम को नौ बज के पैंतीस मिनट पर दो मिनट यहाँ रुकती है। डाल्टनगंज प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शाम को रात को दस बज के इक्यावन मिनट पर पहुँचती है, दो मिनट यहाँ भी रुकती है। उसके बाद गढ़वा रोड जंक्शन पहुँचती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर रात को ग्यारह बज के पचास मिनट पर पाँच मिनट यहाँ रुकती है। और उसके बाद ट्रेन पहुँचती है चौपन, चौपन में रात को दो बज के दस मिनट पर पहुँचती है, दो तीस पर यहाँ से चलती है। चौपन के बाद ये ट्रेन पहुँचती है सिंगरौली प्लेटफॉर्म नंबर दो पर सुबह चार बज के बावन मिनट पर पाँच मिनट के लिए यहाँ रुकती है। उसके बाद कटनी मुड़वारा प्लेटफॉर्म नंबर दो पर दस बज के पचास मिनट पर सुबह पहुँचती है, दस मिनट यहाँ रुकती है। उसके बाद दमोह पहुँचती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर बारह बज के तेईस मिनट पर दोपहर में और दो मिनट यहाँ पर भी रुकती है। दमोह के बाद ये ट्रेन पहुँचती है सागर प्लेटफॉर्म नंबर दो पर और यहाँ पर दोपहर में एक बज के पैंतीस मिनट पर पहुँचती है, एक बज के चालीस मिनट पर यहाँ से चलती है। उसके बाद ये पहुँचती है मुंगावली प्लेटफॉर्म नंबर दो पर शाम को चार बज के अठारह मिनट पर दो मिनट यहाँ भी रुकती है। इसके बाद अशोकनगर प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शाम को चार बज के तिरपन मिनट पर चलती है, चार पचपन पर यहाँ से रवाना होती है। इसके बाद पहुँचती है गुना, गुना प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शाम को पाँच बज के पचास मिनट पर और छः बजे यहाँ से निकलती है। उसके बाद बारह प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर शाम को सात बज के अंठावन मिनट पर दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है। बारह के बाद पहुँचती है कोटा जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर चार पर रात को नौ बज के बीस मिनट पर नौ चालीस पर यहाँ से रवाना होती है। उसके बाद ये पहुँचती है चंदेरिया चंदेरिया प्लेटफॉर्म नहीं लिखा हुआ है, रात को एक बज के पंद्रह मिनट पर और एक बज के तीस मिनट पर यहाँ से चलती है रात में। इसके बाद भीलवाड़ा पहुँचती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर, रात में दो बज के पाँच मिनट पर, दो बज के दस मिनट पर यहाँ पर निकलती है और लास्ट में अजमेर जंक्शन पहुँचती है सुबह चार बज के पैंतीस मिनट पर। तो इस प्रकार दोस्तों ये ट्रेन की पूरी जानकारी भी हो गई और Tatanagar से अजमेर के बीच में हमने ट्रेन भी देख ली। धन्यवाद।